हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Studyforcivilservices के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर फिर से। और ज्योग्राफी पढ़ते पढ़ते थोड़ा बोर हो गए होंगे आप लोग, तो थोड़ा सा चेंज करते हैं कुछ चीज़ें और हम लोग डिस्कस करते हैं Uttarakhand की जो जनरल इन्फॉर्मेशन है, जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन और Government वाला जो पार्ट है उसको। तो छोटा सा डिस्कशन करते हैं और मैं बताने की कोशिश करूंगा कि क्या चीज़ें हमेशा हमें हमें हमेशा याद रखनी होगी, क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन एक बार आ रहा है बार बार। तो देखिए, Uttarakhand की जनरल इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पेज में लिखी होती है किसी भी किताब में, किसी भी बुक में। तो मैं चाहूँगा कि उसको आप जरूर पढ़िए, ठीक है। तो आपको पता चलता है कि जो Uttarakhand है, है ना, ज्योग्राफी में तो हमने देख लिया उसका कितना एरिया है, उत्तर से लेकर दक्षिण से उसकी कितनी चौड़ाई है, क्या लंबाई है, कितने अक्षांश के बीच में आता है, हिमालयाज कौन कौन से रेंजेस जहाँ से गुजरती है, ये सब हम पढ़ चुके हैं। तो देखो, एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए भी कुछ चीज़ें निर्धारित की जाती हैं पूरे देश में। इसी प्रकार से Uttarakhand को भी निर्धारित किया गया है। Uttarakhand एक छोटा राज्य है और प्रशासनिक सुविधा के लिए इसको हमने दो कमिश्नरीज में बांट रखा है और तेरह जिलों में बांट रखा है। तो हमको क्या समझ में आती है, एक Administrative hierarchy समझ में आती है, टॉप टू बॉटम उसको समझना होता है। प्लस गवर्नेंस किस या Government किस प्रकार से काम करती है, वो कौन से आर्टिकल्स हैं जिसका इस्तेमाल करके राज्य का गठन किया गया, governor किस प्रकार से किस आर्टिकल का इस्तेमाल करके अपॉइंट किया जाता है, चीफ मिनिस्टर के क्या काम है, वो सारी चीजें आपको सिमिलर देखने को मिलेंगी। तो थोड़ी सी चीजें देखिए और सुनिए कि कम से कम आपको हमेशा क्या याद रहना चाहिए। Uttarakhand की दो divisions जिसको हम कमिश्नरीज भी कहते हैं, Garhwal और Kumaun. अगर हम बात करें ज़्यादा बड़ा डिवीजन कौन सा है तो हम कहते हैं Garhwal. इसमें जिलों की संख्या ज़्यादा है सात, और यहाँ पर जिलों की संख्या कितनी है छः, तो टोटल district कितनी हो गई तेरह। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है बताऊं आपको, कि ये जितने भी जिले आपको दिख रहे हैं इनकी स्थापना किस वर्ष हुई, ये काफी इंपॉर्टेंट है। और Uttarakhand के लगभग सभी एग्जामों में जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं उसमें ये सारी चीजें डायरेक्ट पूछी जाती हैं कि arrange the following district in the year of their formation, ठीक है, कि जो जिले जिस वर्ष स्थापित हुए निम्नलिखित में से उसको क्रम में लगाएं। तो देखिए, सबसे पहला नाम आ रहा है पौड़ी का, फिर देहरादून, अल्मोड़ा, टिहरी, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी, चमोली, उधम सिंह नगर। इस तरीके से ये सीक्वेंस अगर आप याद रख सकें तो यकीन मान के चलिए कि ये अगर क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो आप हर हाल में सही करके आएंगे, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना होगा। ये पर्पस मेरा यही था कि आपको क्या याद रखना है एडमिनिस्ट्रेशन वाले पार्ट में, ठीक। अगला देखते हैं। इसी तरीके से देखिए, मैंने कई सारे क्वेश्चन मार्क्स लगा रखे हैं यहाँ पे।
कि सबसे ज़्यादा ये वर्सेस नहीं है विधानसभा रीजन। जैसे कि Uttarakhand में कुल कितनी सीटें हैं विधानसभा की? सत्तर हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि सत्तर को तेरह से डिवाइड कर देना चाहिए तो बराबर बराबर सीटें हो जाएँगी, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ जिलों में सीटों की संख्या ज़्यादा है और कुछ जिलों में बहुत कम है। तो हम देखते हैं कि हरिद्वार में सबसे अधिक विधानसभा सीटें हैं कितनी? ग्यारह। ज़ाहिर सी बात है कि ये विभाजन किस आधार पर किया गया होगा? आबादी के आधार पर किया गया होगा। तो एक बात तो स्पष्ट हो जाती है कि हरिद्वार सबसे ज़्यादा आबादी वाला जिला है, इसका मतलब ये हुआ। Okay, minimum versus, sorry minimum versus नहीं, मिनिमम विधानसभा रीजन। अब देखते हैं कि सबसे कम विधानसभा जो सीटें हैं वो किस जिले में है। तो देखिए चमोली, बागेश्वर और रुद्रप्रयाग, इन सब में दो दो सीटें हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है किस चीज का, विधानसभा की सीटों का। इसी प्रकार देखते हैं कि सर्वाधिक तहसीलें किस जिले में है, तो हमको पता चलता है कहाँ पर है, पिथौरागढ़ में। कितनी संख्या है? तेरह है। सबसे कम कहाँ पर है? रुद्रप्रयाग और हरिद्वार में। हरिद्वार वैसे तो आबादी वाला जिला है बहुत अधिक, लेकिन तहसीलें सिर्फ कितनी मिली हैं इसको? चार। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखने होंगे और प्लीज इसको याद रखिएगा, ठीक। फिर बात करते हैं किसकी, ब्लॉक की, क्योंकि सबसे पहले किसका नाम आएगा? कमिश्नरी का, फिर जिले का, फिर तहसील का, फिर ब्लॉक का, और फिर लास्ट में क्या आता है? गाँव आता है। ये तो बातें हम हिस्ट्री से पढ़ते आ रहे हैं प्राचीन काल से। यही है क्या विभाजन किस चीज का? पद सोपान कह सकते हैं आप, हायरार्की। तो नंबर ऑफ blocks कितने हैं? पिचानवे। मैक्सिमम कहाँ पर है? पिथौरागढ़ में। कितने? पंद्रह, ठीक है। और रुद्रप्रयाग और बागेश्वर में कितने हैं? तीन तीन है। तो इस तरीके से ये बहुत ही डाटाबेस नॉलेज होगी हमारी, याद रखने जैसी। Which block belongs to which district, कौन सा ब्लॉक किस जिले से बिलोंग करता है, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फैक्ट। जैसे कि मैं इस समय नैनीताल जिले में हूँ, ठीक है, तो मुझे कुछ blocks के नाम पता है, जैसे कि बेताल घाट है ना, जैसे कि ये भीमताल वाले क्षेत्र में है, वो उस ब्लॉक के अंतर्गत आ जाता है। समझ रहे हैं बात? तो इसी प्रकार से जितने जिले उतने ब्लॉक। तो मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में आजकल, ये टफ क्वेश्चन मानता हूं मैं इसको, कि कौन सा ब्लॉक किस जिले का है। तो इस पे आप विशेष ध्यान देंगे कि कौन सा ब्लॉक किस जिले के अंतर्गत आता है। तो ये बात है, मैं आपका खाली ध्यान आकर्षित करने के लिए कह रहा हूँ कि प्लीज अपनी पढ़ाई में इस चीज को भी शामिल कीजिए, ठीक है। आगे हम देखते हैं, देखो Uttarakhand राज्य कब बना? Uttarakhand बना है 9 नवंबर सन 2000 में।
ठीक है, ये सारी बातें हम डिटेल में पढ़ेंगे, बेफिक्र रहिए। 9 नवंबर सन 2000 को Uttarakhand का गठन हुआ उत्तरांचल नाम से। तब सरकार तो थी नहीं, अंतरिम सरकार बनाई गई और अंतरिम मुख्यमंत्री बनाए गए होंगे। लेकिन जब चुनाव किए गए होंगे तब उसी अनुसार किए गए होंगे जैसा कि किसमें उल्लेख है हमारे संविधान में। तो आपको पता होगा आर्टिकल एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस के बीच में जितने भी राज्य हैं पूरे इंडिया में, वो इसी के अनुसार काम करेंगे जैसा कि संविधान में लिखा गया है, और Uttarakhand भी इससे अछूता नहीं है। तो Uttarakhand की जो भी कार्यप्रणाली है, प्रशासनिक व्यवस्थाएँ हैं, Government है, judiciary है, वो बंधे हुए हैं किससे? हमारे संविधान से। तो ये बात यूपी के लिए भी लागू होगी, राजस्थान में भी लागू होगी, जितने भी राज्य हैं, एमपी, पंजाब, सब में लागू होगी ये सारी बातें जो हमारे संविधान में लिखी हुई हैं। ये बात आपको पता ही है। governor का अपॉइंटमेंट आर्टिकल 115 के अनुसार होता है, क्या काम है, ये सारी बातें जब आप पढ़ेंगे पॉलिटी में तो जो पढ़ रहे होंगे पॉलिटी में आप, वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी लागू होती हैं। चीफ मिनिस्टर का क्या रोल होता है, वही रोल होता है जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का है। ठीक है, पाँच साल के लिए विधानसभा बनती है, उसका मुख्यमंत्री होता है, ये सारी बातें इनफैक्ट आपको पता ही है। अच्छा, legislativeassembly के बारे में थोड़ा आपको पढ़ना होगा कि Uttarakhand में कितनी सीटें हैं, सत्तर। ठीक है, तो बात करेंगे हम किसकी, एक असेंबली जिसका नाम है यूनिकैमरल। यूनिकैमरल मतलब एक सदनात्मक। तो Uttarakhand की, Uttarakhand जो है हमारा एक सदनात्मक सदन वाला राज्य है, अर्थात यहाँ पर द्विसदन या द्विसदनात्मक व्यवस्थाएँ नहीं है। यहाँ सिर्फ विधानसभा है, विधानमंडल, विधान परिषद नहीं है जैसा कि यूपी में है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि जो भारत, Uttarakhand का जो विधानमंडल है इसमें सिर्फ दो ही चीजें हैं, एक governor और एक विधानसभा। यूपी के केस में क्या है, governor, विधानसभा और विधान परिषद, ठीक पार्लियामेंट की तरह जैसे कि राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। ठीक है, judiciary आप जानते ही हैं, हाई कोर्ट हर राज्य का अपना है ही, और कुछ राज्य ऐसे हैं जिसका कॉमन हाई कोर्ट है, लेकिन Uttarakhand का अपना हाई कोर्ट भी है, नैनीताल में स्थित है, और उसी के अनुसार यहाँ का कानून व्यवस्था स्थापित की गई है, जैसा कि संविधान के दो, दो सौ चौदह से लेकर दो सौ इकतीस जो आर्टिकल है उसके बीच में स्थापित है। कब बना, पहले जस्टिस कौन थे, इस समय कौन है, बेंच की संख्या कितनी है, मैक्सिमम जजेस कितने होते हैं, वगैरह वगैरह, ये सारी बातें, सारे फैक्ट्स आपको इस संबंध में पता होने चाहिए।
कि क्या कोई महिला चीफ जस्टिस बनी है आज तक या नहीं, हो सकता है इससे बनी हो, पता लगाइए। इसी प्रकार के इसके अधीन अधीनस्थ न्यायालय होते हैं, वो अपने स्तर पे काम करते हैं, हर तहसील में होते हैं, जैसे कि हल्द्वानी में भी है, काशीपुर में भी है, जिसको हम जजी कहते हैं। ये सारी चीजें हैं। तो ये सारी चीजें आप जब पढ़ रहे होंगे अपनी पॉलिटी में तो बाय डिफॉल्ट वो आपको सारी जानकारी किसके बारे में प्रदान कर रहा होगा, Uttarakhand के लिए भी इसके लिए अलग से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। इसी प्रकार जब हम आगे बढ़ते हैं इसमें तो हमको ये पता चलता है कि एक संस्था और है Uttarakhand में जिसको हम कहते हैं panchayat प्लस municipalities. तो क्या ये भी संवैधानिक संस्थाएँ हैं? तो इसका जवाब है हाँ, शुरुआत में नहीं थी, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया और पार्ट 11 और सॉरी शेड्यूल 11 और शेड्यूल 12 ऐड किए गए और आर्टिकल 243 में कई सारे आर्टिकल्स इसमें जोड़ दिए गए। ठीक है ना। तो क्या ये व्यवस्थाएँ स्थापित हैं Uttarakhand में? बिल्कुल हैं जी, आर्टिकल 243 के अनुसार हैं। पंचायती राज सिस्टम भी है जिसमें महिलाओं को 50% रिजर्वेशन है। म्यूनिसिपैलिटी में जब आप पढ़ेंगे Uttarakhand के एग्जामों के लिए तब आपको पता चलेगी दो चीजें, एक को कहते हैं नगर पालिका, ठीक, नगर पालिकाएँ, और एक को कहते हैं नगर निगम। यहाँ से भी Uttarakhand के एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि कितने नगर निगम हैं, ठीक है, दोनों की कार्यप्रणाली एक जैसी होती है, बस इसके मुखिया को कहते हैं क्या, नगर पालिका अध्यक्ष, इस केस में कह देते हैं मेयर कह देते हैं। तो हल्द्वानी क्या है, एक नगर निगम है, यानी कि यहाँ का जो मुखिया होगा महापौर अर्थात मेयर होगा। इसी प्रकार से पंचायती राज सिस्टम अपना काम कर रहा है, थ्री टीयर्स में काम कर रहा है, है ना। महिलाओं को 50% रिजर्वेशन है, प्लस Uttarakhand में वन panchayat भी है और वहां भी इस तरह की व्यवस्थाएं स्थापित की गई हैं। इसी प्रकार ब्रिटिश पीरियड से चली आ रही जो रेवेन्यू पुलिस है उसको भी अब समाप्त किया जा रहा है। तो इसके बारे में भी थोड़ा सा अगर आप पढ़ें तो काफी क्वेश्चंस, या कह सकते हैं एक क्वेश्चन तो कम से कम यहाँ से मिल सकता है आपको आने वाले एग्जाम्स में। तो ये थोड़ी सी चर्चा है Uttarakhand के शासन प्रशासन को समझने में, तो इसको विस्तार पूर्वक हम समझेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कि क्या-क्या चीजें कब गठित हुई, पहला मुख्यमंत्री, पहला निर्वाचित मुख्यमंत्री, कौन-कौन सी सरकारें यहाँ पर अपनी सरकार, कौन-कौन सी पार्टीज ने अपनी सरकार बनाई यहाँ पर, वर्तमान में क्या चल रही है, क्या-क्या स्कीम्स लॉन्च करी गई सरकार के द्वारा, ये सारी चीजें आपको हम नेक्स्ट लेक्चर में या नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में बताना शुरू करेंगे। तब तक बने रहिए studyforcivilservices के साथ और वेट कीजिए नेक्स्ट लेक्चर का। Thank you.